सची पाते हैं पति समझदार हो तो मकान जल्दी बन जाता है पत्नी समझदार हो तो घर जल्दी बन जाता है और दोनों समझदार हो तो घर मंदिर बन जाता है बच्चे भी समझदार हो तो घर स्वर्ग बन जाता है और अगर मा बाप का भी साथ हो तो घर्षर्ग से भी सुन्दर वन जाता है एक सच्चे परिवार में काईदा नहीं परन्तु बिवस्था होती है परिवार में कानून नहीं परन्तु अनुशासन होता है परिवार में भय नहीं परन्तु भरोसा होता है परिवार में शूशन नहीं अपितु कोशन होता है परिवार में सूचना नहीं परन्तु समझ होती है परिवार में आग्रह नहीं परन्तु आधर होता है परिवार में संपर्क नहीं परन्तु संबंध होता है परिवार में अरपण नहीं परन्तु समरपण होता है जो माता पिता को स्वर्ग की ओर ले जाए वह होता है बेटा जो स्वर्ग को ही घर ले आए वह होती है बेटे और जो घर को ही स्वर्ग बना दे वह होती है बहु अर्थात पत्मी हजारों फूल चाहिए एक माला बनाने के लिए हजारों दीपक चाहिए आर्थी सजाने के लिए हजारों गूंग चाहिए से मुद्र बनाने के लिए पर पत्नी अकेली काफिय घर को स्वर्व बनाने के लिए प्रेमी का चाहे कितनी भी मीठी हो एक दिन बीमारी बन जाएगा लेकिन पत्मी चाहे कितनी भी कड़ी वी ओसदी बन जाएगा सिर्फ पत्मी ही ये तीन बाते समझ सकती है हसी के पीछे का दर, गुस्टे के पीछे का प्यार और चुप रहने की वज़ा इसलिए पत्मी का रिस्ता सबसे अनमोल होता है धन्यवाई